आज के वीडियो कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम भारत में राजकोशिय संघवाद की पुनरकल्पना विशय पर चर्चा करेंगे। एकात्मक सिध्धानतों की ओर जुकाव वाला भारतिय संघ दशकों से संघवाद और राजकोशिय संघवाद में संतुलन बनाए हुए है। परंतु नियोजित अर्थ व्यवस्था से बाजार आधारित प्रणाली में बदलाव के साथ ऐसे कई मुद्दे उभरे हैं जिनका भारत के राजकोशिय संघवाद पर प्रभाव पड़ा है। वर्तमान में भारत के राजकोशिय संघवाद पर पुनर्विचार करने की कई कारणों से आवश्यक्ता है। जैसे नियोजित अर्थ व्यवस्था से बाजार संचालित आर्थिक संरचना की तरफ तीवर जुकाव। 73 और 74 वें समवेधानिक संशोधन के बाद दोस्तरिय संघव से बहुस्तरिय राजकोशिय धांचे का विकास योजना अयोग को प्रतिस्थापित करके नीती अयोग की स्थापना करना। राजकोशिय उत्तरदाईत्व और बजट प्रबंधन एफारबियम अधिनियम का अधिनियमन, माल और सेवाकर GST अधिनियम को लागू करना जिसका नियंत्रण GST परिशत के पास है, उपकर और अधिभार पर बढ़ती निर्भरता विभाज्य पूल के आकार को प्रभावित कर रही है, साथ ही केंद्र सरकार के पास राज्य सरकारों की तुलना में कर से ज्यादा आय होती है, केंद्र सरकार कुल करों का लगभग 60 प्रतिशत एकत्र करती है, जबकि इसकी व्याय जिम्मेदारी कुल सार्व जनिक व्याय का केवल 40 प्रतिशत ही है, देश में अंतर सर कारी राजकोशिय संबंधों की प्रणाली काफी जटिल है। राज्य सरकारों के व्यय और राजस्व स्रिजन की जिम्मेदारियों के बीच निरंतर बढ़ता असंतुलन इसे और जटिल बना रहा है। यद्यपियेह असंतुलन आंशिक रूप से राजस्व साझाकरण समझोत द्वारा कम किया गया है। फिर भी राज्यों का घाटा बना रहता है। परिणाम्त अर्थ व्यवस्था की संरचना में बदलाव और राजकोशिय स्वतंतरता के लिए राज्यों की बढ़ती मांगों के संदर्भ में राजकोशिय संबंधों का पुनर्मूल ल्यांकन अनि द्वार्य हो गया है। भारत को राजकोशिय संघवाद की चुनोतियों से निपटने के लिए संबैधानिक उपायों के साथ केंद्र राज्ये के बीच सहयोग आत्मक रवईये की आवश्यक्ता है। साथ ही इस हेतु निम्न कदम उठाए जाए। ऑफ बजट वित्त पोश लिया जाता। चुनकी रण की देंदारी उपचारिक रूप से केंद्र पर नहीं है। इसलिए रण को राष्ट्रियर राजकोशिये घाटे में शामिल नहीं किया जाता। पारदर्शिता और सार्वजनिक जवाब देही को कायम रखने के लिए संघ, राजियों और स्थान अधिनिय सरकारों द्वारा सभी अतिरिक्त बजटिय लेन देन का पूर्ण प्रकटी करन आवश्यक है। भारत की अंतर सरकारी हस्तांतरन प्रणाली को वंचित वर्गों की प्राथमिक्ता के आधार पर संचालित करना चाहिए। मनरेगा, शिक्षा का अधिकार, अधिनिय और राष्ट्रिय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जैसी योजनाएं राजियों पर अतिरिक्त बोज डालते हैं। अतह प्राधिकारों के सठीक विभाजन के लिए अनुच्छे 246 का पुनर मुल्यांकन करने की आवश्यक्ता है। तृतिय स्तर पर स्थित स्वशासन की को मजबूत किया जाए। भारत में राजकोशिय संगवाद की विकसित होती प्रकृती और बदलती गतिशीलता को देखते हुए एवं 16 वें। वित्त आयोग के संदर्भ में परियाप्त पुनर विचार करना अनिवार्य हो गया है। धन्यवाद।